सिंग्रोले जुले में पुलिस कप्तान विरेंदर सिंग के निर्देशन के बाद अवैद कारोबारियों एवं नशे के तसकरों के खिलाफ पुलिस कोई मुरबबत नहीं करना चाहती जहां देरात मारा पुलिस ने बड़ी कारवाई करते हुए मादक पदार्तों की तसकरी का परदा फाश किया है साधी चार जनों को गिरफतार कर लिया है तसकरों के कबजे से पंदरा किलो गांजा सब्थ किया है SDOP नीरज नामदेव ने बताया कि मुगभी सूचना पर मारा थाना प्रभारी DSP चंदरशेखर पांजे ने सदलबल के साथ देर रात में अमीलिया घाटी के जंगल में घेरा बंदी कर सफेद रंग की ओल्टो कार और एक बाइक की तलाशिली जहां ओल्टो कार से 13 किलो DSP चंदरशेकर पांजे ने बता की ओल्टो एवं बाइक समेट कुल गांजे की कीमत 9 लाक रुपे आ की गई है आरोपी लाल बाबू अर्विंद दशरत अजय सभी के खिलाफ NGPS आग के तहट कारवाय की गई सिंगरोली से उपेंद्र दुबे की रपोर्ट गांजे अबैसराब और कोडीन कोरेक्स इस पर कारवाई कर रहे हैं इसी कली में 31 तारइक को हमें मुखवर से सूचना प्राप्त होई कि सरही से रजमिदान की ओर एक अल्टो कार जिसमें गांजा ले जाया जा रहा है जैसे ही हमें सूचना प्राप्त हुई हाना प्रवाणी माड़ा चंदर सेखर पांडे जो की सिक्चू पुलिसा दिख्चक है इनके नेतवत में टीम बनाए गई और टीम को रवाना किया गया जैसे ही अल्टो कार अमेलिया धाटी में पहुची तो पुलिस की गाली को देखके उसको संदे हुआ और भागने लगा जैसे ही में भागा तो उसको घेरवन्दी करके पकड़ा तलासी ली गई तो कार में गाजा रखा होना पाया गया जिसको फिर थाने लेके आए इसमें चार नफर आरों की ग्रफतार किया अगया है जिनके उपर तीन सो पचुला स्वोटे की सब्रात कायम करके दर राम पर लीच में लीया गया है इसमें एक बाल अफचारी भी है और इंसा में ग्रफतार कर लिया गया गया वेच में जालिये है